लोगसभा चुनावों में जहां तक बयान बाजी की बात है भारती जहां था पार्टी की निताओं ने तमाम हदों को पार कर दिया है चुनाव आयो खामोश बैठा हुआ है गोदी मीडिया इसके बिलकुल चर्शा नहीं कर रहा है ना कोई ताकत ना कोई अदावत और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे तेरे बोल पर अंकुष नहीं डाल सकते बोल खिलाबाजाद है तेरे सबसे पहली जो मिसाल मैं आपको देने वाला हूँ दोस्तों उसे सुनने देखने के बाद आप इतना हसने वाले हैं मैं बतानी सकता हूँ दोस्तों खबर क्या मैं आपको बताता हूँ इस खबर के दो पहलों है सबसे पहले, आपके स्क्रीन्स पर ये हैं भाजपा के नेता सांसर निरहववा, निरहववा ने बयान ये दे डाला, कि साहब बेरोजगारी बढ़ रही है, इसलिए रोजगार संभव नहीं है, और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और योगी तो बच्चा भी नहीं पैदा कर रहे हैं, तो वो तो बेरोजगारी भी नहीं बढ़ा रहे हैं, कॉंग्रेस के नेता, श्रीनिवास बीवी ने इस बयान को सबसे पहले पोस्ट किया सोशल मीडिया पर, मैं चाहूंगा आप उसके 20 सेकंड सुनिये, मैं नहीं जानता था कि भोच्व रिबल्स में, आक्ट कोई, एक भी बच्चा आए, योगी जी का, तो योगी जी मोदी जी तो बेरोजगारी रोक दिये, कि भाई नहीं, हम नहीं बढ़ाएंगे, तो बढ़ा कोन रहा है ये बेरोजगारी, जो बच्चे पर पैदा किये जा रहा है, और सरकार कह रहे है, रूख जाओ, तो मान भ ही पकड़ा जाता है, आनकी भाजपा प्रचार तंतर का मुखिया, अमित मालवी कहता है कि ये फेक वीडियो है, कॉंग्रिस ने AI के जरीए, आटिफिशल इंटेलिजेंस के जरीए, ये वीडियो जो है, वो जेनरेट किया है, निरहवा भी कहते हैं कि मैं F.I.R. दर्ज सबसे पहले आमित मालवी का बयान आपके स्क्रीने पर, वो और कहते हैं एडिए ये ये विडियो का स्कूर इनी वेडियो है, तो क्राम चींट इस था इंट, तो आजुब बहुत कॉंदेट करल नुच gonna. के शैवा थैडिज था एण्ठी दांत हो two of inde, this is the the screen shots with the stamp and video recordings for a legal case यह आदमी यह धमकी दे रहा है कि साहब हम case करने वाले हैं हमारे पास सारे सबूत हैं यह जूटा वीडियो है डीप फेकर न जाने क्या क्या का उसके बाद क्या होता है दोस्तों जैसे ही अमित मालविय का यह बयान आता है आप बयान सुन चुके हैं तो निरह निरहुआ कभी बयान आता है निरहुआ क्या कहते हैं आपके screens पर फेक वीडियो प्रमोट करने का trend हो गया है कॉंग्रेस वालों का कोई भी देखकर समझ जाएगा कि ओंट कुछ और बोल रहे हैं artificial intelligence से sound clone करके क्या साबित करना चाहते हैं श्री निवास शुनाव आयो कृपया संग्यान ले कितनी बड़ी बात कह दी हाँ पर ने रहुआ ने कि जो बयान अभी अभी मैंने आपको सुनाया वो बयान उन्होंने दिया ही नहीं तो हुता किया है दोस्तों उसके बाद alt news इसकी जाँच करता है और वो पहुँचता है पत्रकार संतोष कुछवाह के पास जुनों ने वो interview लिया था और फिर संतोष कुछवाह का YouTube का पूरा interview सामने आता है अब मैं आपको सुनाने वाला हूँ उसी YouTube से दरसल निरहुआ ने कहा क्या था थोड़ा लंबा करीब एक मिनिट का करीब पचास सकेंड का सुने उन्होंने क्या क्या था को है की आफ कम बच्चा पएदा करो थो कहा रहे हो और नहीं नहीं हो रहा है तुम ब्याजगार शाक्रम व स्ट्पान भी तो एक बार भी सोच रहे हो कि आँए पे रोजगारके थो तो यह इंटर्व्यू लिया था पत्रकार संतोष कुश्वाह ने इसमें साफ तौर पर आपने सुना दूद का दूद, पानी का पानी हो गया अब जैसे ही यह हकीकत सामने आती है निरहुआ का जो यह बयान था वो उसे डिलीट कर देते हैं, हटा देते हैं, यह देखिए डिलीट कर देते हैं और मैं आगको याद दिलाना चाहूंगा कि भाचवा प्रचार तंत्र का जो मुखिया है अमित मालवी है, जो कई बार जूट बोलते हुए पकड़ा गया है यानि कि इसे यह सौभाग्य हासल है कि ट्विटर ने कई बार इसके ट्वीट्स के बारे में कहा है कि यह गलत है, गलत है, गलत है कई बार ये जूट बोलते हुए पकड़ा गया है इसके जूट की दास्तानों पर बाकाइदा लेक लिखे गए है चाहे वो पूर प्रधान मंत्री मनमोहन सिंह हो, राहूल गांधी हो शाहीन बागो, जूट पे जूट जूट पे जूट ये बन्दा लगातार बोलता है प्रधान मंत्री नों कहा था ना जूट बोलो, बार बार जूट बोलो उनका वो जो बयान है नो इसका सही माइने में अनुसरन ये करता है और कितनी बड़ी बड़ी बाते कर रहा था कि F.I.R. कर दूँगा, हमारे पास सारे सुबूत है कहने का अर्थ क्या हैं और ये खबर मैं आपको क्यूं बता रहा हूँ इस पर काइदे से गोधी मीडिया को बवाल कर देना चाहिए था कि एक तो चोरी उपर से सीना जोरी बयान आपका खुद का और आप कह रहे हैं जूटा बयान है दोस्तों ये जो हो रहा है ना ये कल्पना से भी विचित्र है मैं फिर आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ ये बात आपको क्या बिल्कुल भी अटपटी नहीं लगती बयान निरहवा ने दिया और देने के बाद कहते हैं नहीं साब जुटा बयान है डीप फेक है आर्टिफिशल इंटेलिजिंस है फेक वीडियो है और फिर जब हकीकत सामने आती है तो डिलीट कर देते हैं अपना बयान अब मैं आमित मालवी से कहना चाहता हूँ मैं कारकरम कर रहा हूँ मैं कारकरम कर रहा हूँ जहां मैंने आपको पूरी हकीकत बताईए क्या कहना चाहोगे बताओ वाकई भारतिये जन्ता पार्टी ने कमाल कर दिया है अब मैं आपसे एक और सवाल पूछना चाहता हूँ बार बार चुनाव में सम्विधान को बदलने की बात की जा रही है अमिच शा अपने चुनावी भाषणों में पहले प्रधान मंत्री नहरू की याद कर रहे हैं जो अब जीवित भी नहीं है मनिपूर में बत्तर हालत के लिए उन्हेंने जिम्मा जो है वो नहरू पर ठहराया है सुनियो उन्हेंने क्या बयान दिया जवाला नेरू ने आसाम को बाई बाई कर दिया था कभी मनिपूर का सन्मान कॉंग्रेस ने नहीं किया हजारों दिन तक यहां ब्लोकेड रखा और तीन वर्स तक मनिपूर बंद रहा था और सैकडों लोगों का फेक एंकाउंटर करने का काम इबो भी सिंग की सरकार ने किया था मित्रों इबो भी सिंग की नागा कुकी संगर्ष में साड़े साथ सो लोग मारे गए मताई पेंगल संगर्ष में सो लोग मारे गए और कुकी पाइते संगर्स में भी सवा 300 लोग मारे गए भाई और बेनों कॉंग्रेस ने मनिपूर को नाका बंदी वाला राज्य बनाए थे अमे जी पूरे संबान के साथ मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा कि मनिपूर में हालात अब भी बत्तर हैं और आपने अपने मुख्यवंत्री पर कोई कारवाई नी की उन्हें पत से नहीं हटाया तूसरी तरफ आप हेमन सोरेन को जेल में डाल देते हैं अरविंद केजिवाल को जेल में डाल देते हैं और आप लोग पूरी कोशिश कर रहे हो कि भई उन राज्यों में किसी तरह से राश्पती शासन लग जाए मनिपूर आइडियल केस है राश्पती शासन का मगर मजाल हिसाब आपको या आक्शन लें कुछ भी उलूल जुलूल कहो गोधी मीडियास पर कोई चर्शा नहीं करेगा इस पर कोई समबाद नहीं किया जाएगा और हाँ पार्टी का हर नेता सम्विधान बदलने की बात कर रहा है बार बार कर रहा है वो सम्विधान जो बाबा साब अम्बेटकर ने पूरे देश को दिया था उनकी कोशिश उनकी मेहनत उस वक्त जो हमारे स्वतंतरता सेनानी थे जो कुंस्टिटुएंट इसेंबली का हिस्सा थे उस सम्विधान को बार बार बदलने की बात की जा रही है सबसे पहले राम के नाम पर खुले आम वोट मांगने वाले आरुन गोविल क्या कह रहे हैं काइदे से इन पर चुनावाय को आक्शिन लेना चाहिए था उन्होंने नहीं लिया अब ये व्यक्ति सम्विधान बदलने की बात कर रहा है सुनते हैं सम्विधान जब हमारा देश का बना था उसमें धीरे धीरे परिस्थितियों के अनसार गाल के अनसार changes हुए है धीरे धीरे तो Bulloch चेंज करना जो है वो प्रगती की निशानी होती है उसमें खराब भात नहीं होती क्योंकि परिस्तितिया उस वक्त की कुछ और थी आज की परिस्तितिया कुछ और है हमें उसके हिसाब से अगर कुछ चेंज उसमें करना है और बात यहां नहीं रुकती है दोस्तों भाश्पा के सांसद लल्लू सिंग ये भी सम्विधान बदलने की बात कर रहे है और ये एक बहुत बड़ा राजनीतिक मुद्दा बन गया है सुनिए इस मुद्दे पर क्या कहने है लल्लू सिंग इसके लिए कई कई नियम बड़ने होगा इशंविधान में संसोधन करना होगा और बहुत पारे क्ना करते हैं सरकार तो 272 तो भी बन जाता है लेकिन 272 की सरकार संबिधान में संसोधन नहीं करता है उसके लिए दोत्याई गरूमर से अधिक से जाए या नया थम्दिभान बनाना तो इसलिए है देश की बागदूर हो। देश की सभी संपत्ति, खेती, किसानी और संसाधन बड़े लोगों की हाथ में रहे। देश के न्याय प्रिय, अमन पसंद, वंशित, दलित, पिछड़े और घरीब वर्क की लोग भाशपा कुछ चुनावों में कड़ा सबक सिखाएंगे। मगर मुद्दा सिर्फ ये नहीं है दोस्तों, चुनाव आयोग जो है वो संविधान के एसाब से चलता है, जाहिर सी बात है चुनाव आयोग में जो अधिकारी बैठे हुए संविधान से बंधे हुएं। मगर भाशपा के नेता लगातार कह रहे हैं, अब दो और महिला नेत्रियां जो हैं भाशपा की, जो चुनाव में अपनी किसमत आजमा रही है, दोनों ने संविधान को बदलने की बात किये, एक एक करके सुनिए, ध्यान से सुनिए, हर किसी का लहजा वही सुनाई दे रहा सुनिए क्या कहा जा रहा है और में अपक在 संविधान को सम्नादा के माइडान के लिए क्यों रोख सुनिए लोकसबहा और राजेस्बहा दोनों के उसके आवड़ेदान के लिए लोकसबहा राजाचिसमा। अगर इस बार इंडिये की सरकार आती है तो शर्तिया अब आप बताईए कोई एक व्यक्ति कहता तो बात समझ आती है कम से कम आधा दर्जन भाजपा के नेता ये बात कह रहे हैं कि सम्विधान बदलेंगे बदलेंगे काईदे से इस मुद्वे पर डिबेट होनी चाहिए कि जो सम्विधान बदलने की बात भाजपा कर रहे है या उसके नेता कर रहे है इसका मकसद क्या है मगर इसकी कोई चर्शा नहीं हो रही है शुनाब आयोग इस पर कोई संग्यान नहीं ले रहा है अनाव शुनाब बाते निरहुआ करते हैं कि मोदी जी और योगी जी ने बच्चा थोड़ना पैदा किया है उन्होंने बेरुजगारी थोड़ना बढ़ाई है उन्होंने जनसंख्या थोड़ना बढ़ाई है सबसे बड़ी बात निरहुआ ने अपने भयान में ये भी कहा था कि सरकार बच्चों में जहाकेंगे क्या रवी किशन जवाब देंगे क्या मनोश्तिवारी जवाब देंगे क्योंकि इन सभी सांसदों और नेताओं के दो से जादा बच्च हैं बताईए और कई पर बात करने को लेकर हां बेरोजगारी उन सवालों के जवाब दीजे उन सवालों के जवाब आपके पास नहीं है सबसे बड़ी बात हमारे भारतिय समाज में हमारे धर्मों में बच्चों का आना एक शुबक चीज होती है बहुत शुब चीज होती हम सब जश्ण मनाते हैं मगर निरहवा का बयान जो है नहायती संबेदन हीन है और उपर से ये कहना कि प्रधान मंत्री और योगी तो बच्चा थोड़ना पैदा कर रहे हैं मानों बच्चा पैदा करना जो है वो बहुत बड़ा गुना है शौकिंग बाज आए भाश्पा इस तरह के अनरगल बयानों से अब इसार शेर्मा को दीजे इजास्त नमस्कार